वृषभ राशि सेकंड राशि आती है, बारह ही राशियां होती है, बारह राशियों में सबका फ्यूचर छुपा हुआ है भावना। तो यस डेफिनेटली वृषभ राशि के जो लोग हैं जिन्हें हम Taurus बोलते हैं, तो आर्थिक क्षेत्र में ना इनके लिए 2024 अमेजिंग रहेगा।
हम्म।
इकोनॉमिकली स्टैंड होने के लिए इनको बहुत ज्यादा एफर्ट्स नहीं लेने पड़ेंगे, बट हाँ अपॉर्चुनिटीज तो फाइंड आउट करनी पड़ेगी। लॉटरी का टिकट लगने वाला है, बट लॉटरी का टिकट आपको खरीदना पड़ने वाला है। तो यस आपका भी जो फ्यूचर है वो ब्राइट होगा 2024 में, क्योंकि गुरु आपको लाभ देने वाला है। आपके लाइफ में समय के समय के हिसाब से बदलाव होने वाले हैं। कुछ पिछले कुछ समय से काफी परेशानी आपकी चल रही है, उसका कारण दूर होगा। और यस हेल्थ रिलेटेड जो आपकी प्रॉब्लम चल रही थी 2023 में, वो डेफिनेटली आपकी कम होगी। मुझे पता है आप लोग खाने पीने के बहुत ज्यादा शौकीन हो, बट हाँ मोटापे का शिकार 2024 में आप लोग हो सकते हो, क्योंकि देखिए शनि का साल है ये जो 2024 है, इसकी टोटल आठ आ रही है। शनि जजमेंटल रहेंगे, अगर कोई गलती करते हो तो शनि जी पकड़ लेंगे और उसका उसे हम लोग कर्मास बोल देते हैं, तो उसकी सजा तभी के तभी मिलेगी। तो स्टमक इन्फेक्शंस के ब्राइट चांसेस है। राहु आपके एकादश भाव में इस पूरे साल रहेगा, इससे आपको काफी वृद्धि मिलेगी। बाद में शनि जी आपकी थोड़ी और ज्यादा मेहनत करवाएंगे, तो रेडी रहिए, क्योंकि शनि आपके लिए पूरे साल दशम भाव में रहने वाले हैं। इसका सीधा सीधा अर्थ यह है कि आपको पेशेंस बहुत ज्यादा रखने पड़ेंगे, आगे बढ़ना पड़ेगा। शनि जी का एक ही होता है कि अगर आप रुक जाते हो तो आपको शनि जी परमानेंटली रोक देते हैं। तो वृषभ राशि के लिए स्पेशली मैं बताना चाहूंगी, करियर में रफ्तार चाहिए, या तो फिर आपको पिछले के ही सारे आपके काम रुके उसमें अगर रफ्तार चाहिए तो आपके लिए 29 जून से लेके 15 नवंबर तक जो टाइम है 2024 का, वहां पे आपको स्पेशल ध्यान देना है, वहां पे आपको स्पेशल प्रिकॉशंस ज्यादा लेने हैं। 2024 में लव लाइफ आपकी अच्छी रहेगी, थोड़े से कंफ्यूजन बने रहेंगे, मतलब इन लोगों के पास है ना भावना, बहुत सारे ऑप्शंस रहते हैं, तो किसे चुनना है ये बड़ा डिफिकल्ट टास्क होता है। तो वो कंफ्यूजन मत रखिए, क्योंकि रिलेशनशिप आपका अच्छा नहीं चल रहा है, वो अच्छा चलना शुरू हो जाएगा। राहु की दृष्टि और केतु की दृष्टि के कारण ये जो दिक्कतें आपकी आ रही थी वो कहीं ना कहीं कम होगी। टाइम टाइम बदलने में टाइम नहीं लगता है, मैं हमेशा बोलती हूँ। तो आपका Confusion not only in the love life, career में भी होगा, जॉब में भी होगा, business में भी होगा। तो एक स्थैर्यता के लिए ना डेफिनेटली जब माइंड डाइवर्ट होता है ना तो हम लोग बोलते हैं कि आप तावीज की हेल्प ले लो। जब आप तावीज की हेल्प लेते हो ना तो डेफिनेटली ये जो माइंड कंफ्यूजिंग होता है ना ये कंट्रोल पे आ जाता है। सोशल मीडिया पे जो आप लोग टाइम बर्बाद कर रहे हो, हमारे वीडियोस देख रहे हो तब तक ठीक है क्योंकि हम लोग काफी इंफॉर्मेशन आपको दे रहे हैं, बट बाकी सारी चीजों में अगर आप टाइम वेस्ट कर रहे हो तो उसे कहीं ना कहीं वृषभ राशि स्पेशली 2024 में आपको उसका एडिक्शन जो है वो कम करना पड़ेगा। आपको कहीं ना कहीं वृषभ राशि के लिए पितृदोष हम लोग बोल रहे हैं कि 2024 में इससे तकलीफ होगी। डेफिनेटली हम लोग आपको बताएंगे एंड ऑफ द वृषभ राशि के लिए कि क्या प्रिकॉशंस आपको लेने चाहिए जिससे आपका ये पितृदोष भी कम होगा। तो यस डेफिनेटली पितृदोष कम करने के लिए शुक्र की पूजा करते रहिए। फ्राइडे के दिन फास्ट अगर रख सकते हो, किसी भी रिलीजन्स के हो आप, फ्राइडे के दिन एक दिन फलाहार कर लेते हो आप, तो आपके मन की भी शांति होगी, आपके ग्रह जो है शुक्र जो आपके बिगड़ते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि शुक्र माने वीनस, वीनस माने पैसों की, पैसों का हम लोग उसे बोलते हैं, जुपिटर एंड वीनस जो है वो पैसा कमाने के लिए और आपका लग्जरियस लाइफस्टाइल बढ़ाने के लिए हेल्प करते हैं। तो उनके लिए अगर आप कर लेते हो और जिस भी रिलीजन से बिलोंग करते हो तो ग्रह शांति के लिए आपके रिलीजन में जो भी पार्ट आप कर सकते हो वो कर लीजिए, तो 2024 अमेजिंग रहेगा।